नमस्कार दोस्तों, मैं Arvind कुमार वैष्णव। आप सभी कैसे हो? आशा करता हूं कि आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। रीट का एग्ज़ाम तेईस चौबीस जुलाई को होगा। मुख्यमंत्री महोदय ने कल बजट में घोषित किया था, तो तेईस चौबीस मई को एग्ज़ाम होगा और वो पात्रता परीक्षा होगी, उसके अंक नहीं जुड़ेंगे, वो पात्रता परीक्षा होगी। फिर दूसरा एग्ज़ाम उसके बाद करवाए जाएंगे। पात्रता के परसेंटेज क्या होते हैं? ओबीसी के अलग होते हैं, S C, S T, E W S अलग अलग कैटेगरी के अलग अलग प्राप्तांक होते हैं, तो आप सभी आप लगभग जानते होंगे, है ना। जैसे ओबीसी के होते हैं पचपन प्रतिशत होते हैं, जनरल के नब्बे प्रतिशत अंक चाहिए, यानी नब्बे नंबर, है ना, है ना, साठ परसेंट नंबर चाहिए, अंक चाहिए, साठ परसेंट अंक यानी नब्बे नंबर चाहिए, ठीक है। तो अलग अलग आंकड़े वो होते हैं, ठीक है। और क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना, उसके लिए मैंने दो तीन वीडियो बना रखे हैं कि कौन सी किताब पढ़नी कौन सी नहीं पढ़नी। फिर भी अगर आप वो नहीं पढ़ रहे हो और आप कोई भी चीज़ पढ़ रहे हो, जैसे आप कहीं ऑफलाइन कोचिंग कर रहे हो, कहीं ऑनलाइन आपने कोर्स ले रखा हो, कोई भी चीज़ आप पढ़ रहे हो, तो उस एक चीज़ को अच्छे से पढ़ना, अच्छे से पढ़ना, पूरे विश्वास के साथ पढ़ना। बहुत सारे दोस्त आपके मिलेंगे, होता है ये, आराम से होता है, सभी के साथ होता है, मेरे साथ भी हुआ, आपके साथ आराम से होता होगा, सभी के साथ होता है लगभग ये कि यार ये क्यों पढ़ रहा है, ये तो इतनी खास चीज़ नहीं है। उन सर के नोट्स पढ़, वो नोट्स बहुत अच्छे हैं, उन सर ने बहुत अच्छी लाइन लिखा रखी है, इस सर ने तो दो सर दो लाइन कम लिखाई, उन सर ने दो लाइनें ज़्यादा लिखा रखी है, इस किताब अच्छी नहीं है, किताब बेकार है, तो वो किताब अच्छी है, वो राइटर की किताब अच्छी है, ये है वो है, ये ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर ले, ये ऑफलाइन टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर ले, वहाँ कोचिंग करें अपन, यहाँ कोचिंग करें, ये बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। लेकिन आपको एक चीज़ पर विश्वास करना है, आप जो भी चीज़ पढ़ रहे हो, कोई से भी राइटर की कोई सी भी किताब पढ़ रहे हो जो आपको अच्छी लग रही हो, है ना, वैसे मैंने बता रही है किताबें, लेकिन आप जो भी पढ़ रहे हो उस पर आपकी श्रद्धा होनी चाहिए, आपका विश्वास होना चाहिए। जीवन में सफल अगर आपको होना है तो एक चीज़ मेरे जीवन में याद रखना कि आपकी श्रद्धा होनी चाहिए। आप जो भी किताब पढ़ रहे हो आपको विश्वास होना चाहिए कि इसी किताब से बैठेंगे, इससे बाहर प्रश्न नहीं आएगा। ऐसा नहीं होगी अरे यार इससे बैठेगा नहीं बैठेगा, वो तो उमो पढ़ रही हो, मैं उमो पढ़ूँ, ऐसा आपको नहीं सोचना। आया कुछ समझ में? तो आपको विश्वास होना चाहिए। चाकी जैसी रही भावना, प्रभु मूर्त देखी दिन तैसी। अगर आपकी भावना अच्छी रहेगी, आपको पूरा विश्वास साथ आप किताब से पढ़ोगे, आप अपने गुरु से पढ़ोगे, तब आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। और अगर आपको अपने गुरु पर विश्वास नहीं है, अपनी किताब पर विश्वास नहीं है, तो फिर तो काम नहीं बन पाएगा। इसलिए आप पूरे विश्वास साथ पढ़िए, कोई भी चीज़ पढ़ो, कैसे भी पढ़ो, पूरे विश्वास साथ पढ़िए, आपका सिलेक्शन किसी भी भर्ती में नहीं रोक सकता कोई भी। लोग आई ए एस बनते हैं, I P S बनते हैं, रीट क्या चीज़ है, रीट में आप नहीं लिख सकते क्या? तो इसलिए आप पूरी श्रद्धा के साथ तैयारी करें और कोई भी हेल्प चाहिए तो कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगा आपको पढ़ाने की, ठीक है। धन्यवाद।